यह रहा guys हमारा MT8 Ultra Smartwatch का box and यह है हमारा HW8 Ultra Max Smartwatch का box चलिए दोनों ही watches का comparison कर लेते हैं MT8 Ultra के box में सबसे पहले आपको एक user manual देखने को मिलेगी जो कि हमारे English में होने वाली है and then आपको box में एक straps देखने को मिलेंगे जो कि हमारे ocean loop straps है and straps की quality की बात करें तो काफी बढ़िया quality के हमें steps देखने को मिलते हैं nextly आपको box के साथ एक fast charging cable देखने को मिलती है जिसके तुरू हमारी watch वाच वन आवर में full charge हो जाती है and last में आपको एक watch देखने को मिलती है watch की quality मैं आगे discuss करूँगा वीडियो में जब तक test कर लेते हैं इसके magnetic strength की and आप देख सकते हैं कि wire की strength बिल्कुली मेरे को cheap quality के लगी यह बिल्कुल भी hold नहीं कर पा रही है हमारी watch को तो कह सकते हैं इसके magnetic strength बिल्कुली low quality है बात करें हमारे SW8 Ultra Max smart watch की inner ingredient की तो सबसे पहले आपको एक user manual देखने को मिलता है जो की काफी लंबा चोड़ा होने वाला and हमारा same to same apple watch ultra की तरह user manual आपको देखने को मिलता है then box में आपको एक caution loop steps देखने को मिलते है and in steps की quality की बात करूँ तो MT8 की comparison में in steps की quality काफी मेरे को low लगी and next लिए आपको box में एक wireless charger देखने को मिलता है and wire की quality मेरे को एक दम perfect लगी and इस wire की length की quality भी मेरे को अच्छी लगी and then आपको box में एक watch देखने को मिलती है watch की quality मैं आगे वीडियो में discuss करने वाला finally test कर लेते हैं हमारे watch की magnetic strength magnetic strength चेक करने के लिए मैंने attach कर लिया हमारे charger को अपने watch के साथ and इस watch के भी मेरे को magnetic strength काफी cheap quality के लगे बात करें watch के outer bodies की तो front side पे आपको 1.99 inch की HD display देखने को मिलती है and right side पे सबसे पहले आपको एक ground button देखने को मिलता है then आपको एक microphone देखने को मिलता है and back side पे आपको कुछ sensors देखने को मिलते है and 4 corners पे आपको screws देखने को मिलते है and watch के left side पे सबसे पहले आपको एक speaker देखने को मिलता है and last में आपको एक action button देखने को मिलता है जो की working होने वाला है हमारी इस watch में बात करें SW8 Ultra Max smart watch के outer bodies की तो front side पे आपको 1.99 inch की LCD display देखने को मिलती है and right side पे आपको सबसे पहले एक crown button देखने को मिलता है then आपको एक microphone देखने को मिलता है and last में आपको एक power on off button देखने को मिलता है बात करें watch के back side की तो back side पे आपको गुछ sensors देखने को मिलती है इस watch में भी आपको metallic body देखने को मिलती है बात करें watch के left hand side की तो left hand side पे सबसे पहले आपको एक speaker देखने को मिलता है and last में आपको एक action button देखने को मिलता है finally test कर लेते हैं हमारी watch start करने पे आपको कौन-कौन से logo देखने को मिलेंगे तो सबसे पहले मैं test करने वाला हूँ SW8 Ultra Max smartwatch को SW8 Ultra Max smartwatch को own करने पे आपको hello का लोगो देखने को मिलता है and 3-4 second में हमारी watch start हो जाती है so आप test कर लेते हैं हमारी mt8 ultra smartwatch को इस smartwatch को start करने पे आपको apple logo देखने को मिलेगा and 2-3 second में हमारी watch start हो जाती है तो Logos के मामले में तो मेरे को सबसे best लगी MTA Tartre Smartwatch और आप अपनी पसंद की Smartwatch comment section में बता सकते हैं HW8 Ultra Max Smartwatch में आपको inbuilt 6 watch faces का support देखने को मिलता है और watch को app के साथ connect करने के बाद आपको 500 plus watch faces का support देखने को मिलेगा तो अगर आपको HW8 Ultra Max Smartwatch को अपने phone के साथ connect करना है तो सबसे पहले आपको एक application download करना है जिसका नाम है WearFit Pro application यह application आपको easily play store पे देखने को मिल जाएगी इसको download करने के बाद आप easily अपने watch को phone के साथ connect कर सकते हैं और अगर आपको MTA Ultra Smartwatch को अपने phone के साथ connect करना है आपको एक QR code देखने को मिलता है जिसको scan करने के बाद आप easily watch के application download कर सकते हैं and downside करने पे watch में सबसे पहले आपको एक Bluetooth का function देखने को मिलेगा and इस watch में आप easily अपने according Bluetooth on-off कर सकते हैं then आपको watch में एक short video control नाम से feature देखने को मिलता है जिसके तुरू आप YouTube, Instagram ये सारे features control कर सकते हैं and आप देख सकते हैं कि इस watch में gesture feature properly work कर रहा है so watch में right side slide करने पे आपको कुछ favorite features देखने को मिलेंगे जो कि आप easily use कर सकते हैं and watch में downside slide करने पे आपको notification का feature देखने को मिलता है so finally बात करें हमारे MT8 Ultra Smartwatch की तो इस watch में left side slide करने पे आपको कुछ shortcut features देखने को मिलेंगे and इन feature को आप अपने according add नहीं कर सकते and downside slide करने पे आपको सबसे पहले एक Bluetooth का feature देखने को मिलेगा जिसके तुरू आप Bluetooth on off कर सकते हैं इस watch में and nextly आपको एक silent mode करने का feature देखने को मिलेगा Guys, HW8 Ultra Max smartwatch में आपको inbuilt number of 4 menu sets का support देखने को मिलता है और इस watch में आपको crown button भी working देखने को मिलेगा तो बात करें watch के कुछ important applications की सबसे पहले मैं test करेता हूँ इस watch के sensor sensor test करने के लिए मैंने on कर लिया इस watch का heart rate feature तो आप देख सकते हैं कि मैंने इस watch के साथ अपने hand involved नहीं किये हैं तभी भी ये हमारा heart rate feature बता रहा है तो कह सकते हैं इसके sensor बिल्कुल भी accurate नहीं है और अगर आप एक gaming smartwatch ढून रहे हो तो आपको इस watch के अंदर एक game से देखने को मिलेगा जिसका नाम है color blind टाइम पास करने के लिए ये game बिल्कुल सही है आपके लिए और watch को peak sunlight में यूज करने पर आपको कोई भी issue face करने को नहीं मिलेगा और next लिए आपको watch में एक short video control नाम से feature देखने को मिलेगा जिसके थुरू आप YouTube and Instagram के real scroll कर सकते हैं अपने watch के थुरू देन watch में आपको एक calculator feature देखने को मिलता है और ये थे watch के कुछ important features अगर आपने इन दोनों ही watches के detail review नहीं देखे तो मैंने i button में link दे दिया है आप अपने according कोई सी watch की detail review देख सकते हैं इस watch के अंदर आपको inbuilt number of 5 menu sets का support देखने को मिलता है so guys इस watch के अंदर भी आपको crown button working देखने को मिलेगा so guys बात करें दोनों ही watches के battery life की तो HW8 Ultra Max smartwatch में आपको 3 दिन का battery backup देखने को मिलता है and MT8 Ultra smartwatch में आपको 1 दिन का battery backup देखने को मिलेगा and MT8 Ultra smartwatch को switch off करने पे भी battery अपने आप drain हो जाती है and बात करें watch के कुछ important application की तो सबसे पहले मैंने on कर लिया इसके heart rate feature so आप देख सकते हैं कि मैंने अपने hand involved नहीं की है watch के साथ तभी भी यह हमारा heart rate बता रहा है तो कह सकते हैं इस watch के भी sensor बिल्कुल भी accurate नहीं है and guys मैं आपको एक चीज़ बता दू कि इन दोने watches में आपको calling support देखने को मिलता है and nextly आपको watch में एक find my device करके feature देखने को मिलता है जिसके through आप अपने device को ढूण सकते है and इस watch को use करने के बाद मेरे को पते चला इस watch में आपको किसी भी type का lag देखने को नहीं मिलेगा then आपको watch में एक calculator feature देखने को मिलेगा and then watch में आपको ये compass feature देखने को मिलता है and guys एक चीज़ में आपको बता दू इस watch में आपको किसी भी type की game देखने को नहीं मिलेगी तो guys आप comment करके बताओ कि आपको इन दोनों watches में से सबसे best smart watch कौन सी लगी और बात करें इस watch के pricing की तो hw8 ultra max smart watch आपको around 2000 के around देखने को मिलेगी and mt8 ultra smart watch की pricing 1900 होने वाली है तो guys अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो एक like कर देना और चैनल पर पहली बार है तो subscribe कर देना thank you so much for watching